तो यूटूब चैनल तर सचेसिंग आज की वीडियो हम बात करेंगे सेडल जोइन एंड कॉंडेलाइट जोइन के बारे में यह वीडियो हमारा पार्ट फॉर्थ वीडियो है लेसन नंबर 14 का अगर आपने पिछले पार्ट नहीं देखे तो में शुर आप पिछले पार्ट जरूर देखे तभी आपको यह सारे पार्ट साइन आविल जॉइंट के सारे टाइप अच्छी तरह से समझ में आएगे उसका लिंग में नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूगा आप वहां से इसे चेक कर सकते हैं सब्सक्रिप्शन बॉलते हैं कि जैसे घोड़े की ऊपर बैठने के लिए जो सीट लगाई जाती है जिसको हम सेडल बोलते हैं तो एक बोन हमारी उस तरह से है और जो हमारी दूसरी बोन है वो ऐसे है जैसे कोई घोड़ सवार घोड़े पर बैठ रहा हो ठीक है तो इस तरह से यह हमारा एक जॉइंट फॉर्म करती है जो saddle joint होता है यहाँ पे rotation होना possible नहीं हो पाता क्योंकि bones इस तरह से design की गई है कि rotation ना कर पाएं जो best example रहेगा saddle joint का वह है carpometacarpal joint of your thumb thumb के नीचे जो carpals रहते हैं और metacarpals है उनके बीट जो joint form होता है इसको हम carpometacarpal joints बोलते हैं यहाँ पे आपकी जो trapezium bone है वह fit होती है आपके first metacarpal से saddle joint को बनाने के लिए इस तरह से यह joint है move करता है जैसे कि आप देख रहे हैं हमारा उठा इधर भी जा सकता है circumduction भी perform कर सकता है अब बात करते हैं synovial joint के last joint के बारे में जो है condylite joint condylite joint को हम ellipsoid joint भी बोलते हैं इस condylite joint में इस तरह से होता है कि यहाँ पे जो एक bone का last end होता है जो एक round oval shaped होता है वह fit होता है किसी दूसरी bone के elliptical cavity में जैसे कि आप इस animation में देख पा रहे है condylite joint दिखने में तो ball and shocker joint की तरह दिखता है यहाँ पे जो main action होते हैं वह होते हैं flexion, extension, abduction, adduction और circumduction यह सारे action यह condylite joint perform कर सकता है तो इस तरह से condylite joint भी saddle joint की तरह biaxial joint है अगर मैं condylite joint के example के बारे में बात करूं तो जो हमारा wrist joint होता है जिसको हम radio couple joint भी बोलते है यह best example है हमारे condylite joint का यहाँ पे क्या करता है यह wrist हमारी इस तरह से भी move कर सकती है, side by move कर सकती है, इधर इधर move कर सकती है, circumduction perform कर सकती है अगर मैं condylite joint के और example के बारे में बात करूं तो जो हमारे body के carpo phalangeal joint होते हैं यह वाले joints होते हैं यह भी example है condylite joint के यह भी हमारी उंगले इस तरह से इस तरह से perform कर सकती है, side by move कर सकती है, इस तरह से circumduction perform कर सकती है यह भी example हुए हमारे किसके condylite joint के, यह थी basic detail हमारे saddle joint और condylite joint के बारे में अभी तक हमने अपने सारे synovial joint cover कर लिए हैं अपने इस lesson number 14 में, जहां मैंने इस lesson number 14 को 4 parts में divide किया इसका link नीचे आपको description में मिल जाएगा, आप वहाँ details में इस पर सारी चीज़े पढ़ सकते हैं, सारे वीडियोस देख सकते हैं I hope आपको सारी information बहुत अच्छी लग रही होगी और आपको यह advanced personal training course में मज़ा आ रहा होगा अगर आपको इस सारी जानकारिया अच्छी लगे तो वीडियो पे like, comment ज़रूर करें, आपके like, comment जो होसले देते हैं किसी तरह की information में आप तक हमेशा पहुचाता रहूँ और अगर आप में चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेंशो में चैनल को subscribe कर लें, hit the bell icon ताकि इसी तरह के आपको health and fitness की जानकारिया हमेशा मिलती रहें Thanks for watching, stay healthy, stay fit, bye, जैहिन